नमस्कार, मैं अभिनय लेकर आ रहा हूं चैलेंजर बैच। जो बच्चे CET 2021 की तैयारी कर रहे हैं या जो बच्चे 2020 CGL की तैयारी कर रहे हैं या वो CHSL की भी कर रहे हैं, तो ये हमारा बैच वो बैच है जहाँ पे हम सब कुछ पढ़ रहे हैं। यानी कि अगर मान के चलें कि SSC का लेवल 50 या 60% तक है तो हम 100% तक पढ़ रहे हैं। यानी कि बहुत लेंथी बैच है जिसको हमने पार्ट वाइज डिवाइड किया है कि कॉन्सेप्ट ऑफ रेशियो जो मैं ख़त्म कर चुका हूँ, अभी आज से जो स्टार्ट हुआ है 30 नवंबर से जो स्टार्ट है वो उसमें हम कॉन्सेप्ट ऑफ परसेंटेज पढ़ रहे हैं। इसका मतलब है परसेंटेज से जुड़े हुए सारे topic, SI, CI, profit loss, ये सब कुछ हम उसके अंदर पढ़ेंगे। तो जो भी बच्चे अनअकैडमी प्लस को सब्सक्राइब करना चाहते हैं, क्लास के एनवायरनमेंट में मुझसे पढ़ना चाहते हैं यूट्यूब के अलावा, तो अनअकैडमी प्लस को सब्सक्राइब करें Abhinay Maths रेफरल कोड का इस्तेमाल करके। अभी आपको पता होगा कि अनअकैडमी पे अगर आप स्पेशल क्लास देखते हैं, फ्री मॉक टेस्ट देखते हैं, कुछ भी हमारी फ्री स्पेशल चीज़ें भी जो देख रहे हैं उसके लिए भी अनलॉक कोड आ गया, यानी कि उनको भी आपको अनलॉक करना पड़ता है। उसके लिए भी जो कोड है वो Abhinay Maths सी है, A B H I N A Y M A T H S. चलिए, thank you. नमस्कार, और कैसे हो मेरे शेरों। मैं तो देखिए एक बात आपको बता दूं कि 4 रोटी प्लस 2 गिलास कोल्ड कॉफ़ी पी के गर्दन तक भर के आया हूं, तो मेरा शरीर हो रहा है इस वक्त दुरुस्त और आराम के मूड में। और टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है, टॉपिक है Digital Sum। तो क्या है ये Digital Sum, क्या बीमारी है, Digital Sum और सम ऑफ डिजिट में क्या अंतर है, ये सब बेसिक बेसिक बातें मैं पहले बताऊंगा। और उन बेसिक बेसिक बातों को बताने के बाद मैं कुछ सवाल लेके आया हूँ, बट किताबी लेके आया हूँ डायरेक्ट, ताकि आपको दिखा सकूँ कि SSC में रिसेंटली हाल फिलहाल में कौन-कौन से ऐसे सवाल आए कैलकुलेशन में। देखिए Digital Sum क्या है, हमारी कैलकुलेशन को आसान बनाता है। जब आप मैथ पढ़ते हैं तो क्या-क्या चीज़ें हैं, जैसे जब आप मैथ पढ़ते हैं तो क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको आनी चाहिए, मैं बताता हूँ, अभी आपको लिख के बताता हूँ। जैसे जब हम मैथ पढ़ते हैं या सवाल करते हैं तो कुछ चीज़ें हैं जो हमारी कैलकुलेशन को आसान बनाती हैं। क्या-क्या वो चीज़ें हैं जो हमारी कैलकुलेशन को आसान बनाती हैं, आप आज आप बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। अगर किसी भी बच्चे ने ये हाय सोना और बाबू करा ना, तो वो बच्चा निपट जाएगा मेरे हाथों से, मैं सच बता रहा हूँ, ठीक है। तो कैलकुलेशन हमारी क्या-क्या चीज़ें आसान करती हैं, जिसमें पहली तो यही है Digital Sum, Digital Sum है पहली। दूसरी क्या है, यूनिट डिजिट, यूनिट डिजिट या tenth place digit, tenth place digit, divisibility rule जो हमारी कैलकुलेशन को आसान बनाता है। मैंने सोचा है कि मैं कैलकुलेशन पे ही क्लास लूंगा कि ये कैसे आसान बनाता है कैलकुलेशन को, ये मैं बच्चों को बताऊंगा कि Digital Sum कैसे हमारी कैलकुलेशन को आसान बनाता है, यूनिट डिजिट या टेंथ प्लेस डिजिट हमारी कैलकुलेशन को कैसे आसान बनाता है, ठीक है, डिविजिबिलिटी रूल हमारी कैलकुलेशन को कैसे आसान बनाता है, रिमाइंडर थ्योरम हमारी कैलकुलेशन को कैसे आसान बनाता है।
रिमाइंडर थ्योरम हो गया या फिर कॉन्सेप्ट ऑफ रेशियो हो गया। क्या हुआ, सब दिख रहा है ना, क्लियर है? टी शर्ट फट रही है पीछे, हाँ पूरी गंदी है टी शर्ट, तो क्या बोले, अनअकैडमी ने दी नई टी शर्ट, कब से बोल रहे हैं आप, दिखवाओ फोटो डलवाओ, ये सब भेजो फोटो खींच की, कैसे दाग आ रहे हैं, स्पॉट आ रहे हैं, ये सब। ये देखो रेशियो हम पढ़ेंगे, कॉन्सेप्ट और परसेंटेज, ये सारी चीज़ें अगर हमें बहुत अच्छे से आती हैं तो हमारी कैलकुलेशन बहुत आसान हो जाती है, बहुत आसान हो जाती है हमारी कैलकुलेशन। तो आज की क्लास में जो हम टॉपिक लेके आए हैं वो लेके आए हैं डिजिटल सम, ठीक है। तो आप हेडिंग लगा लीजिए दोस्तों, डिजिटल सम क्या होती है ये बीमारी, what is this disease, ये बीमारी क्या है दोस्तों, हम बताएंगे, समझा क्या। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये बीच बीच में ऐसा कोई आदमी आता है जो बोलता रहता है, इस तरीके से परेशान करता रहता है। डिजिटल सम, ठीक है, डिजिटल सम क्या है भाई, इसका मतलब है जैसे आपने देखा होगा एक होता है सम ऑफ डिजिट। जैसे मैंने एक संख्या लिखी है दो तीन चार, मैं अगर बात करूं कि इसका सम ऑफ डिजिट क्या होगा, सम ऑफ डिजिट, तो आप कहेंगे चार और तीन सात और दो नौ, ठीक है। मैं अगर कहूं कि इसका डिजिटल सम क्या होगा तो आप कहेंगे डिजिटल सम भी हम इसका जीरो भी कह सकते हैं, नौ भी कह सकते हैं, नौ एक ही है दोनों। यहीं पे अगर मैंने एक संख्या लिखी होती वन टू थ्री फोर, फिर मैं कहता कि सम ऑफ डिजिट क्या है लल्ला इसका सम ऑफ डिजिट, तो आप कहते चार और तीन सात और दो नौ और एक दस। मैं कहता कि इसका डिजिटल सम क्या है, तो आप कहते जी डिजिटल सम कैसे निकलता कि जो दस आया है इसकी भी डिजिट जोड़ देते यानी एक आ जाता। तो मैं आपको फंडा बताता हूं कि ऐसा क्यों है कि हम दोबारा से दस का एक कैसे आ जाता है sum of digit. Basically digital sum कुछ नहीं है, digital sum is the remainder, is the remainder when, when number is divided by nine, number is divided by nine. Digital sum कुछ भी नहीं है, जब हम किसी संख्या को नौ से भाग करते हैं जो रिमाइंडर बचता है वही डिजिटल सम है। जैसे अब ये सम ऑफ डिजिट दस आ गया, आपको मालूम है कि हम नौ से भाग करके रिमाइंडर कैसे निकालते हैं, तो आप सब जानते होंगे अच्छे से कि जब हम नौ से भाग करके रिमाइंडर निकालते हैं तो हम क्या करते हैं कि उसके सम ऑफ डिजिट को नौ से भाग कर देते हैं। वो भी वजह बताऊंगा ऐसा क्यों करते हैं। पहले आप ये देखो कि अगर मैं दस को नौ से भाग कर दूंगा तो कितना आएगा, एक, एक ही आ रहा है, आ रहा है नहीं आ रहा एक। तो अब जब हमें डिजिटल सम निकालना होता है, जैसे मैं एक एग्जांपल लेके इस बात को समझाता हूं, इसकी फोटो ले लेना जरा। विजय सिंह मीना भी मैदान में है। विजय आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं बहुत अच्छे से बताना चाहता हूं, देखिए आप बड़े ध्यान से समझिए मैंने क्या कहा। मैंने अभी इतनी सी बात कही कि digital sum is nothing but, digital sum of any number, of any number, किसी भी संख्या का Digital Sum is nothing but, English में थोड़ा सा मैं लिखता हूँ, आप सब जानते हैं जो मेरा स्टैंडर्ड है, बेसिकली कनाडा से हायर स्टडी किया है तो हमेशा आदत रही इंग्लिश में लिखने की, हिंदी बहुत कम आती है। Digital sum of any number is nothing but the remainder, nothing but the remainder when number is divided by 9, when number is divided by 9, divided by 9। तो हमने कहा कि Digital Sum किसी भी संख्या का कुछ भी नहीं है, बस वो क्या है, रिमाइंडर है जब किसी संख्या को 9 से भाग दिया जाता है। ठीक है, 9 से भाग देने पे हम रिमाइंडर में क्या करते हैं मैं बताता हूँ। सबसे पहले आप Digital Sum की डेफिनेशन समझ पाए। अभी तक मैंने कुछ नहीं पढ़ाया, अभी तक मैंने बस बताया कि Digital Sum की डेफिनेशन क्या है। तो Digital Sum is the remainder when number is divided by 9। इतनी सी बात आप समझ गए। अब एक और बात समझिए, बड़े प्यार से मैं आपको समझाऊंगा क्योंकि मैं आपका गुरु हूं। अब बात आती है कि भाई Digital Sum निकालते कैसे हैं, लेकिन पहले उससे पहले 9 से भाग करने में, जैसे कोई संख्या ए बी है, ए बी आपको पता है 9 से भाग करेंगे, संख्या को मैं लिख सकता हूं दस ए प्लस बी। तो आपने देखा इसको लिखा जा सकता है नौ ए प्लस ए प्लस बी। अब मैं जानता हूं कि नौ ए को जब हम 9 से भाग कर दें, इसको 9 से भाग कर दें हम, तो इतना बच जाएगा। तो अब आपको पता है कि अगर आपको 9 से भाग करने पे रिमाइंडर निकालना है तो आपको भाग a plus B को करना पड़ेगा, क्योंकि nine A is always divisible by 9। इसीलिए हम कह देते हैं अच्छा a plus B क्या है, तो आप कहेंगे कि a plus B इसका सम ऑफ डिजिट है, बोलेंगे या नहीं। इसीलिए ये रूल है अब तक कि जब भी 9 से भाग करने पे रिमाइंडर निकालना हो तो हम सम ऑफ डिजिट को भाग कर देते हैं 9 से। जैसे मैं इसको 3 डिजिट में भी बता देता हूं, जैसे मैंने एक 3 अंकों की संख्या लिखी ए बी सी, इस संख्या को मैं लिख सकता हूं सौ ए प्लस दस बी प्लस सी, ऐसे लिख सकता हूं भाई। अब आपको पता है इसमें निन्यानवे ए नौ से कट जाएगा, इसमें नौ बी नौ से कट जाएगा, बचेगा कितना, इसका ए, इसका बी, इसका सी। अब आप देखेंगे ये पूरा 9 से कट जाएगा। अगर मुझे 9 से भाग करने पर रिमाइंडर पता करना है तो मैं इसको 9 से भाग करूंगा, और ये क्या है, ये इस संख्या का सम ऑफ डिजिट है। तो आपने एक बात तो ये जानी पहले कि Digital Sum क्या होता है। जब हम किसी संख्या के सम को 9 से भाग करते हैं तो वो Digital Sum होता है, और किसी भी संख्या को 9 से भाग करने पे जब हम रिमाइंडर निकालते हैं तो वो कैसे निकलता है, हम क्या करते हैं, पहली बात तो वो 9 से छोटा आएगा या 9 आएगा, 9 से बड़ा तो नहीं आएगा, इसीलिए कभी भी Digital Sum 9 से बड़ा नहीं आता, 9 से छोटा ही आता है, क्योंकि 9 से भाग करने पर कभी भी रिमाइंडर 14 नहीं बच सकता, 10 नहीं बच सकता, इसीलिए 9 तक ही Digital Sum आता है। ये बात क्लियर हुई। अब हमने एक और बात क्या कही, हमने फिर रिमाइंडर निकालना सीखा, तो हमने कहा 9 के केस में जब हम रिमाइंडर निकालते हैं तो हम सम ऑफ डिजिट को ही 9 से भाग कर देते हैं, वही रिमाइंडर होता है। तो इतनी सी बात लिख लीजिए, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ।
आगे बढ़ना पड़ेगा, मुझे आपको समझाना पड़ेगा क्योंकि आप मेरे सब भाई बंधु हैं। अब बात आती है नौ से भाग करने पर हम लोग रिमाइंडर कैसे निकालते हैं। तो आप सबको मैंने सिखाया है खूब डिविजिबिलिटी रूल, आठ नौ सात पाँच छः चार तीन दो ऐसे, ठीक है। तो आप सबको पता होगा कि जब हम नौ से भाग करते हैं तो मैं ये कहता हूं कि बेटा जब जब सम नौ हो जाए उसको हटाते चलो, क्योंकि वो तो नौ से कट जाएगा। तो आपने कहा जी नौ तो नौ से कट जाएगा, हटा दो। आपने कहा जी सात तो इससे कट जाएगा, दो हटा दो। फिर आपने कहा पांच और चार कट जाएगा, हटा दो। आठ और छह भी कट जाएगा, हटा दो। तो नौ से भाग करने पे रिमाइंडर कितना आया, आठ। यही इसका Digital Sum है, आप चाहो तो जोड़ के देख लो, जो आपको करना है कर लो, यही Digital Sum है। इसीलिए हम लोग कहते हैं कि जब Digital Sum निकालना हो तो नौ को भूल जाओ, नौ हटा दो, क्योंकि मुझे नौ से भाग करने पर जब रिमाइंडर निकालता हूं तो हम क्या करते हैं, नौ को हटा देते हैं। सेम कॉन्सेप्ट Digital Sum में, हम नौ क्यों हटा देते हैं, इसीलिए हटा देते हैं। वजह जाने, जैसे कोई मुझे पूछेगा यार नौ दो पांच का Digital Sum बताओ, तो मैं ये हटा दूंगा, मुझे पता है नौ से कट रहा है, पांच और दो कितना आ जाएगा, सात। अरे ये कटरा वगैरह तो जानते हो कि जम्मू में है, जब वैष्णो देवी जाते हैं, अरे यार तुम भी ना बस कोरोना वायरस ही रह जाओगे। देखो अब पांच और दो कितना हो गया, सात। क्लियर हो गई बात। आप चाहो तो जोड़ के देखो, आठ और नौ सत्रह और सात, आठ और नौ सत्रह और सात चौबीस और पाँच उनतीस और छः पैंतीस और चार उनतालीस और तीन बयालीस और दो चौवालीस, और चौवालीस इसका सम आया। फिर डिजिट का सम करेंगे तो चार और चार आठ ही आएगा, बट उसमें गलती हो सकती है और हमें गलती नहीं करनी, हमें पहली बार में ही सही करना है। तो जब हमें पहली बार में ही सही करना है तो तरीका क्या होगा ये। आज आपको पता चला क्या है Digital Sum। तो Digital Sum is this बीमारी, is this disease, ये बीमारी है Digital Sum, कुछ भी नहीं। अच्छा इसके फायदे क्या हैं, अब मैं आपको बताता हूं। एक आप सब जानते हैं यार, आप सब पता है क्या है, आप कहेंगे आप ऐसे कह रहे हो गुरुजी, आप सब लल्लू लाल हैं, लल्लू लाल, एल एल। आपके बच्चे से जब पूछा जाएगा कि आपके बाप का नाम क्या था तो बच्चे बोलेंगे एल एल, लल्लू लाल, समझे। अब एक बात मुझे बताओ, लोग बड़ा ज्ञान देते हैं Digital Sum पे, आज आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी, आप सारे ज्ञानों की खुद ही ऐसी तैसी कर लेंगे। आप एक बात बताओ, ए लिखा है बी लिखा है, इधर हमने इसका सम लिख दिया। अगर मैं नौ से इसको भाग कर रहा हूं और नौ से इसको भाग कर रहा हूं, मान लेते हैं कि इसको नौ से भाग करने पे रिमाइंडर तीन आ रहा है और इसको नौ से भाग करने पे रिमाइंडर दो आ रहा है, तो आपको नहीं लगता कि सम को नौ से भाग करूंगा तो रिमाइंडर पांच आएगा? इसमें कौन सी बड़ी बात है? तो इसीलिए कहते हैं कि सम हमेशा बराबर होता है, ए प्लस बी का Digital Sum उसके सम के Digital Sum के बराबर होगा, कोई नई बात थोड़ी है। अगर मैं ए को नौ से भाग कर रहा हूं तो रिमाइंडर जो आएगा, बी को नौ से भाग जब कर रहा हूं दोनों को जोड़ूंगा तो रिमाइंडर भी जुड़ जाएगा। अगर मैंने यहीं पे दोनों को गुणा किया होता ए इंटू बी और इसका प्रोडक्ट निकाला होता, आप कहते इसको भाग करने पे तीन बच रहा है, इसको भाग करने पे दो, तो इसको भाग करने पे छह बचेगा, क्योंकि दोनों संख्याओं को मैंने गुणा किया है, रिमाइंडर भी गुणा हो जाएगा आपस में। इसमें कौन सी नई चीज है?
तो यही कहा जाता है Digital Sum में कि जब हम जोड़ते हैं सम तो उत्तर का Digital Sum भी सेम होना चाहिए। बेसिकली वो है रिमाइंडर, कोई नई चीज नहीं है। तो आप ये बताओ, आप ये सारी बातें समझे जो मैं बता रहा हूं या नहीं? अब मैं आपको दिखाता हूं सवाल। देखिए मैं जो किताब लेके आया हूं, पहले तो मैं जो किताब से सवाल करा रहा हूं, तो ये किताब आप देखेंगे, इस किताब का नाम आप जो देख रहे हैं ये है ऑनलाइन SSC. 2016 से 18 तक सभी SSC ऑनलाइन परीक्षा के 132 प्रश्न पत्र हैं, जिसका सिंप्लीफिकेशन मैंने टॉपिक खोला हुआ है। मैं चाहता तो टाइप करके लाता, बट मैं इसीलिए नहीं लाया क्योंकि मैं दिखाना चाहता था। जैसे अब आप ये सवाल देखेंगे तो मैं दिखाना चाहता हूं आपको कि जिनमें भी ये फंडा लगेगा वो ऑप्शन मैंने नहीं सेट किए, वो पेपर में ऑलरेडी है। ठीक है, तो मैं शुरू करूं अपनी कहानी। बहुत बढ़िया, इजाजत मिल गई जी बच्चों से। पहले हमने उनको बता दिया Digital Sum क्या बीमारी है, हमने सब बता दिया। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचानी है ताकि उनको भी Digital Sum के बारे में पता चले। तो आपने देखिए Digital Sum, एक और चीज जान लो। अब एक बात बताओ, अगर मैंने किसी संख्या को 9 से गुणा कर दिया बेटा, अगर मैंने किसी संख्या को 9 से गुणा कर दिया तो वो संख्या 9 से कट जाएगी या नहीं कट जाएगी पूरी? आप कहोगे जी वो पूरी 9 से कट जाएगी, या तो रिमाइंडर 0 बचाओ या 9, यही बोलोगे नहीं? या तो रिमाइंडर 0 बचाओ या 9। भाई 9 तो बच सकता है, अरे 18 9 से करते 9 बच सकता है। इसीलिए कहा जाता है, आपने सुना होगा लोग कहते हैं कि 9 से किसी भी संख्या को गुणा कर दो, अब जो संख्या आएगी उसका Digital Sum यानी कि डीएस 9 होगा, इसीलिए ऐसा भी कहा जाता है। तो आज आपको ये क्लियर से पता चल गया होगा कि Digital Sum क्या है। जो हम ये बातें करते हैं कि हमने किसी संख्या को 9 से गुणा कर लिया तो उसका Digital Sum 9 हो जाएगा, हमको Digital Sum निकालना है तो हम 9 हटाते चले जाते हैं, क्योंकि basically Digital Sum is the remainder when number is divided by 9। Digital Sum कुछ भी नहीं है, शेषफल है जब किसी संख्या को 9 से भाग दिया जाता है। बोलो बात क्लियर है कि नहीं? अरे बोलो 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 बोलो, बोलो। चिट्ठी ना कोई संदेश, जाने वो कौन सा देश जहां तुम चले गए। ओए होए, रुलाओगे क्या? अब जैसे मैंने आपसे पूछा कि भाई Digital Sum बताओ मुझे, मुझे Digital Sum बताओ ऑफ 3 2 5 6 7 9 1, मैंने ये पूछ लिया Digital Sum बताओ, तो आप कहेंगे जो जो चीजें 9 से कट रही हैं वो हम हटा देंगे। 9 हटा दिया हमने, 7 और 2 हटा दिया, 6 और 3 हटा दिया, बचा कितना 5 और 1 6, तो इसका Digital Sum कितना आ गया 6। आसानी से निकाल लेंगे Digital Sum। बोलो। अच्छा, मैंने अब आपसे पूछा कि एक संख्या है 9 गुणा 1 4 5 6 7 1, इसका Digital Sum बताओ, तो आपको पता है कि 9 से गुणा कर दिया तो Digital Sum को या तो 0 बोल दो या 9, क्योंकि अब संख्या 9 से कट जाएगी और जब संख्या 9 से कट जाएगी तो रिमाइंडर या तो 0 आएगा या 9 आएगा। बोलो।
मजा आ रहा है कि नहीं? बस मजा आना चाहिए। जब मैं पढ़ाऊं तो बोरियत नहीं फील होनी चाहिए, समझ गए? आज मैं टी शर्ट में पढ़ा रहा हूं, उसकी वजह है कोट पहनना हमने सिखाया लोगों को, मैं बता दूं। अब सब हर कोई कोट पहनना, फैशन है कोट पहनने का, हमने उतार दिया, ये लो। यार हाथ में बहुत दर्द हो जाता है, बार बार हाथ झटकते हैं ना जोश में, दर्द हो जाता है। दिल में नहीं है, हाथ में है। दिल में अब क्यों होगा, इस उम्र पे नहीं होता, जब दिल बूढ़ा हो जाता है। When your heart becomes grow and old, you will never feel pain in your heart shape. दिल की शेप में कभी दर्द नहीं होगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़ना होगा, मैं सवाल लिख रहा हूं कुछ आपको। वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छा चल रहा है, बहुत अच्छा चल रहा है, बच्चे मजे के साथ पढ़ रहे हैं, हमें खुशी है इस बात की। मैं एक सवाल लिख रहा हूं, SSC में आया हुआ, सीपीओ टायर वन सात जुलाई को आया ये सवाल। तो ये सवाल कह रहा है कि जी एक हजार चार का स्क्वायर माइनस नौ सौ अट्ठानवे का स्क्वायर जितने ते बताया गया है, तो जित के ऑप्शन दे रखे हैं वन वन दिलो बन टू वन टू जीरो वन टू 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 दिलो दिलो वन टू और टू टू वन टू दे दित के ऑप्शन है। तो तौन बत्ता तब तक जल्दी बताएगा, तौन बत्ता तो तब तक जल्दी बताएगा, जल्दी बताओ। अरे दो का एक, दो का एक, दो का एक, सीधा फंडा, दो का एक, दो का एक, दो का एक। देखो भाई दोस्तों, मैं आपको समझाता हूं बड़े प्यार से, कैसे बड़े प्यार से। ये कितना हो गया पांच, तो पांच का स्क्वायर पच्चीस माइनस नौ और नौ तो हट गया, अट्ठू अट्ठू सोलह, मैंने इसमें से घटा दिया नौ। आप चाहो तो आप ऐसा भी कर सकते थे, पांच और दो सात, छह और एक सात, जीरो, और जीरो और नौ एक ही बात है, मैंने बताया कोई फर्क इस बात का नहीं पड़ता। जीरो और नौ, एक हजार चार का स्क्वायर था, नौ नौ आठ का स्क्वायर था, हमने गलत घटा दिया शायद, हम पागल हैं इसलिए हमने गलत घटा दिया। आठ बचेगा, अट्ठू अट्ठू चौसठ, चौसठ का मतलब दस हजार, तो पच्चीस में से दस गया पंद्रह, यानी छह उत्तर। आप चाहो तो सात माइनस एक भी कर सकते थे तो भी छह आता, कोई बड़ी बात नहीं। अब मैंने देखा पहले ऑप्शन में कितना आ रहा है, पांच नहीं होगा। मैंने देखा इसमें कितना आ रहा है, छह हो सकता है। मैंने इसमें देखा दो तिया छह और एक सात नहीं होगा। मैंने देखा दो तिया छह और एक सात नहीं होगा, एक ही ऑप्शन है बी। यही सवाल का उत्तर। हर बच्चे का बी आ रहा है, हर बच्चे का बी आ रहा है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, सुंदर सुंदर, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, बच्चे आगे निकल। देखिए मैं ये नहीं कहूंगा कि सारे सवाल Digital Sum से हो जाएंगे, but Digital Sum is one of the aspect. एक एस्पेक्ट है Digital Sum जिसका इस्तेमाल हमें करना आना चाहिए। ऐसा नहीं है कि देखिए कोई भी चीज किसी भी चीज की दवा नहीं है। अगर ऐसा होता तो रिवॉल्वर के बाद पिस्टल नहीं आती, पिस्टल के बाद बंदूक नहीं आती, बंदूक के बाद राइफल नहीं आती।
सबके अपने अपने काम हैं, इसलिए सब कुछ होना चाहिए। आपके पास रिवॉल्वर भी होनी चाहिए, पिस्टल भी, अगर आप युद्ध लड़ने जा रहे हैं, किसी को मारने तोड़ने जा रहे हैं, तो वैसे तो जाना नहीं चाहिए, कोई मतलब नहीं है, लोग डर जाते हैं। अगला सवाल, अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या है कि 203, 203 प्लस 107 का स्क्वायर माइनस 203 माइनस 107 का स्क्वायर। अब इसके ऑप्शन है, एज it is लिख रहा हूं, आठ पाँच आठ आठ छः आठ छः आठ आठ चार फोर तीन four four two eight seven eight five four. इस सवाल का उत्तर कौन बताएगा? जल्दी, सबसे जल्दी कौन बताएगा? Who is the guy will explain the fast? Who is the guy? Who is the guy? Divide वाला भी बता रहा हूं, कई बच्चे करेंगे डिवाइड वाला कैसे करेंगे, एक मिनट में बता रहा हूं, एक मिनट का इंतजार रख लेंगे, शांति रख लेंगे, सात आठ सवाल करके डिवाइड का भी बता के जाऊंगा। Don't worry, परेशान होने की जरूरत नहीं है। कब तक? जब तक कि मैं जिंदा हूं, जब तक कि मैं जिंदा हूं तब तक परेशान होने की जरूरत नहीं है बिल्कुल। सर बीबी ऑप्शन में भी कितना अच्छा होता है, बीबी देख रहे हो, इसको तो बस बीबी की पड़ी है, इतने थप्पड़ पड़ेंगे ना कोई अपनी बेटी देगा नहीं, मैं बता रहा हूं बीबी के फॉर्म में। देखो भाई ये कितना है पाँच और ये कितना है सात और एक आठ और पाँच तेरह का मतलब चार आ गया, चार का स्क्वायर सोलह हो गया, माइनस तीन और दो पाँच, पाँच माइनस कितना होगा सात और एक आठ, ये माइनस तीन आ गया, माइनस तीन का स्क्वायर करूंगा कितना होगा नौ। तो देखिए एक चीज और बता रहा हूं आपको, बहुत काम की आज तक। हमने क्या कहा था कि रिमाइंडर अगर नेगेटिव आ जाए, आपको पता है कि जब यूनिट डिजिट नेगेटिव आ जाता था तो हम दस जोड़ते थे क्योंकि हम कैरी लेते थे। क्या लेते थे? कैरी। बट आपको याद है मैंने बताया था एक बार, कई बार बताया जब रिमाइंडर पढ़ाता हूं, अगर मैंने ये बताया है आपको, रुक जाओ आवाज चली गई, मैंने ये बताया है बेटा आपको कि अगर रिमाइंडर नेगेटिव आ जाए तो जिस संख्या से भाग करते हैं उसको जोड़ते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे छह और एक ना लिख के सात लिखते तो सात माइनस दो दो आ जाता माइनस का, तो माइनस का दो आने का मतलब है कि हम नौ जोड़ देते, क्योंकि जब भी रिमाइंडर नेगेटिव आ जाए तो हम उसमें डिवाइजर जोड़ देते हैं और कितना आ जाता सात। कभी ये भी टेंशन नहीं है कि नेगेटिव आ गया Digital Sum, हाय राम मर गया मैं अब क्या करूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसका मतलब मेरा रिमाइंडर नेगेटिव आया है और जब रिमाइंडर नेगेटिव आ जाता है तो मैं डिवाइजर जोड़ दूंगा। बोलो बात जमी कि नहीं? बिल्कुल जमी। तो अब हमने क्या किया, मैं चाहता तो सोलह में से नौ घटाता तो भी सात आता, अभी भी सात आया है, कोई भी अंतर इसमें नहीं है। अब बात आती है कि हम चेक करते हैं ऑप्शन, तो मैंने देखा आठ तिया चौबीस और छः तीस और पाँच पैंतीस, आठ नहीं होगा।
आठ तिया चौबीस और छः तीस और चार चौंतीस, सात हो सकता है। मैंने देखा चार और तीन सात और दो नौ और चार और चार आठ नहीं होगा। फिर मैंने देखा आठ सात पंद्रह, आठ और आठ सोलह और चार बीस दो, सात पाँच बारह चौदह पाँच नहीं होगा। एक ही ऑप्शन है, यही उत्तर है इस सवाल का। बोलो इसका भी बी आया। आप देखेंगे आज आपको ये क्लियर हो जाएगा Digital Sum, इधर उधर भागने की अब जरूरत नहीं पड़ेगी। नेगेटिव आ गया, पॉजिटिव आ गया तो क्या होता है, ये सारी बातें मैं बता के चल रहा हूँ। All the things are tell to be I my बस बहुत हो गया था। इंग्लिश कई बार क्या होती है कि हम लोगों की बेसिकली बहुत डिफरेंट इंग्लिश होती है। हमने क्या कनाडा से पढ़ा हुआ है, आप लोगों को ये इंग्लिश थोड़ा समझ में नहीं आएगी, मैं आपको बता दूँ क्लियर सी बात, क्योंकि आपने कनाडा से नहीं पढ़ा, कनाडा से हम नहीं पढ़ा। कनाडा आप सोचते हो कि देश के बाहर है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। हमारे गांव में तीन कनाडा थे, जिसमें हम पढ़ते थे, वो पढ़ती थी, वो पढ़ाते थे। तीन कनाडा थे हमारे गांव में, समझे क्या? आगे चलते हैं। देखिए एक और सवाल मैं लिख रहा हूं यहाँ पे, one nine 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 four गुणा two zero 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 छः। ऑप्शन इसके बड़े तगड़े हैं, मैं कैसे लिखूं? तीन के बाद चार नौ है, नौ होने से क्या होता है, फायदे बहुत हैं। फिर सात के बाद तीन नौ है और फिर सिक्स फोर, उसके बाद थ्री, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ छः चार। अगले पेज पे ऑप्शन देख रहा हूँ, डायरेक्ट ऑप्शन दिए हुए हैं भाई। अगले पॉइंट पे जो ऑप्शन है वो थ्री, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात ही है ना भाई, आठ है भाई। कभी कम ज़्यादा भी हो सकते हैं, देख लेना, मेरे से ज़्यादा आप समझदार हो इन सब चीज़ों में। मैंने क्या कहा कि भाई मैं नौ तो सबसे पहले हटा दूंगा, चार और एक कितना रह गया पाँच, और ये छः और दो आठ, पंजे चालीस, यानी कितना आएगा चार। Digital Sum आ गया चार। अब मैंने देखा इसमें नौ हट गया, नौ हट गया, छः और तीन हट गया, सात और चार ग्यारह नहीं होगा उत्तर, नौ पूरा हट गया, छः और तीन हट गया, आठ चार बारह तीन नहीं होगा उत्तर, नौ पूरा हट गया, पाँच और तीन आठ और चार बारह तीन नहीं होगा उत्तर, नौ पूरा हट गया, छः और तीन हट गया, बचा कितना चार, यही उत्तर होगा, यही उत्तर होगा इस सवाल का। बोलो भाई, अगर किसी भी बच्चे को डाउट है तो वो कह सकता है, बट इससे ज़्यादा और क्लियर हमारे बस की भी बात नहीं है आपको समझा पाना। There is nothing to happen make you understand seriously. Obviously ये सब एडवर्ब होती हैं जिनमें एल वाई लग जाता है, क्या कर सकते हैं। बोलो भाई, आगे बढ़ें दोस्तों, बढ़ना होगा आगे।
और सवाल देखता हूँ मैं, अगर इसमें आए हैं तो इस कॉन्सेप्ट। एक और सवाल मिल गया, बहुत अच्छा है। कई लोग सोचेंगे अलजेब्रा का है, बिल्कुल कोई ऑप्शन नहीं चेंज कर रहा है। ये चालीसवां सवाल आप देख सकते हैं, ये चालीसवां सवाल ऑनलाइन स्नातक टी वन तीन सितंबर 2016 सेकंड पाली में आया है। क्या है ये सवाल, देखना बड़ा ही नागवार होगा हमारे लिए। देखिए ए बराबर 101, ए बराबर 101, आपसे कह रहा है A into A square minus three A plus तीन का मान क्या होगा, ये हमसे कह रहा है, आपसे कह रहा है। ऑप्शन है एक पे जीरो, कितनी, एक दो तीन चार पाँच छः हो गई, ठीक है। One zero one zero one zero one one एक दो तीन चार पाँच एक, एक दो तीन चार पाँच, इतना सारा कुछ लिखा। अब बड़े ध्यान से देखना बेटा, जब हम आपकी समझा रहे हैं तो दिक्कत कभी आएगी नहीं बेटा। ए का मतलब हो गया मेरे लिए दो, मैंने यहाँ पे रखा दो, दो दूनी चार माइनस दो तिया छः प्लस तीन, चार और तीन सात में से छः गया एक, दो बच गया। यानी इस सवाल का उत्तर होगा जिसका Digital Sum दो होगा, बिल्कुल नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा, बिल्कुल होगा, नहीं होगा। अब बताओ इससे ज़्यादा और किस तरीके से समझाऊं, मुझे नहीं लगता कि इससे ज़्यादा बेस्ट तरीका हो सकता है। ये कोई सवाल मैंने नहीं बनाया, आपको बताया, आपके सामने दिखाया कि पेपर में आया हुआ सवाल है, हम कुछ नहीं कर सकते इसमें। मेरे हाल बहुत बढ़िया है, जो भी पूछ रहा है बस आप लोग पढ़ते रहो, इसी तरीके से आगे बढ़ते रहो, हमारी तो यही दुआ आपके लिए है। Our this दुआ, दुआ ही दुआ है, दुआ ही दुआ है, ला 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 ला। एक और सवाल लेके आ रहा हूँ, ये सवाल आप देख सकते हैं, टी वन सात सितंबर 2016 में आया, फर्स्ट पाली में, पाली में आया, पाली में, पाली कोटा में पड़ता है, पता नहीं वहीं आया होगा लगता है। आपको पता है मेरे हाथ में फ्रैक्चर है, बट उसके बावजूद भी मैंने हिम्मत नहीं हारी, पढ़ाना नहीं छोड़ा, बहाना नहीं बनाया कि मैं फ्री नहीं पढ़ाऊंगा। मैंने देखा टीचर बहाना बना देते हैं कि बीमार हैं फ्री नहीं पढ़ाएंगे, बट वैसे पढ़ाते रहते हैं। बट अपना ये नहीं है, अगर पेड क्लासेस चल रही हैं उसमें दर्द बर्दाश्त किया जा रहा है तो फिर फ्री क्लासेस में भी दर्द बर्दाश्त किया जाएगा। कल को ये ना लगे उन बच्चों को कि देखिए हमने पैसा पे नहीं किया तो हमें नहीं पढ़ा रहे, ऐसा ना लगे।
तो p बराबर 99, तो 99 का मतलब तो मेरे हिसाब से जीरो ही हो गया। देखिए 99 का मतलब हो गया मेरे हिसाब से जीरो। तो अब मैं यही आपसे जानना चाह रहा हूं कि इस सवाल का उत्तर क्या आएगा। आप देखो पहला ऑप्शन अगर आपको दिख रहा हो तो जूम करके देखना, ये सवाल के ऑप्शन है। कोरिया का बच्चा भी बता देगा, कोरिया का बच्चा भी बता देगा इस सवाल का उत्तर कि जैसे ही मैंने ये कहा कि भैया P zero है या नौ है, तो देखिए इसमें एक है नहीं, इसमें एक है नहीं, इसमें आठ है नहीं, एक ही ऑप्शन है जिसमें नौ या जीरो है Digital Sum, जो संख्या नौ से कट रही है, एक ही है। अरे रोहित सिंह हमारे साथ जुड़े हुए हैं। रोहित आपको समझ में आ रही है हर बात? कोई ऐसी बात रोहित जो आपको समझ में ना आ रही हो? रोहित मेरा बच्चा बड़ा प्यारा है। ठीक है, अब आप आगे देखिए एक और चीज, एक सवाल और देख लीजिए। ये कह रहा है कि बारह एक्स बराबर बारह एक्स बराबर उन्नीस का स्क्वायर माइनस ग्यारह का स्क्वायर, तो x क्या होगा? ऑप्शन है बीस, तेरह, सत्रह, चौदह। तो मैंने कहा कि ये बारह एक्स का मतलब तीन एक्स हो गया बराबर ये उन्नीस का मतलब एक माइनस दो माइनस एक, यानी कि ये आठ आ गया, बेसिकली आठ आ गया ये। तो अब मैंने यही कहा ये आठ आ जाएगा ना भाई, एक का स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर चार, ये माइनस का तीन आ जाएगा, सॉरी माइनस का तीन आएगा, जिसको मैं नौ जोड़ के कितना लिख सकता हूँ छः, और छः को तीन से काटूंगा, तीन दूनी छः, तो x कितना आ गया दो, यानी कि वो उत्तर होगा जिसका Digital Sum दो होगा, यानी बीस will be the right answer, और इसका उत्तर बीस ही है। आप चाहो तो चेक कर सकते हो। अब ये तो हो गई वो सवाल जो हाल फिलहाल आए हैं। इसके अलावा मैं विदाउट हाल फिलहाल सवाल भी लेके आया हूँ, विदाउट हाल फिलहाल सवाल भी लेके आया हूँ, वो मैं बताऊंगा अभी आपको। जैसे कि परफेक्ट स्क्वायर वाला फंडा मैं बताने आया हूँ, एक ही सवाल कराऊंगा उस पर, क्योंकि वो नंबर सिस्टम में जब हम पढ़ाते हैं तो जब ज़्यादा अच्छे तरीके से उसको समझाते हैं। तो आप देख लेना दोस्त, आप मुझसे ज़्यादा समझदार हो, मैं तो अभी आपके सामने बच्चा हूँ।
मैं सवाल में निशान लगा के लाया हूँ। कैसे लाया हूँ? निशान लगा के। जैसे अब यही सवाल है, मेरी नज़र में ये इतना रद्दी सवाल है और इन्होंने इतना बड़ा फॉर्मूला लगा रखा है। आप देखो इस किताब में, ये सवाल भी 2016 में मेंस टू में आया है और इतना बड़ा इन्होंने सॉल्यूशन दिया हुआ है और यहाँ पे भी दिया हुआ है। अब आप देखना, जब हम इस सवाल को करेंगे तो हम क्या करेंगे, हम इस सवाल को ख़त्म कर देंगे, बस इतना करेंगे। 113 का स्क्वायर प्लस 115 का स्क्वायर प्लस 117 का स्क्वायर माइनस 113 गुणा 115 माइनस 115 गुणा माइनस 115 गुणा 117। बताइए, सवाल है कि ये बवाल है बे? हैं, कैसे कैसे सवाल बताते हैं? हाई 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 रमा, कौन पढ़ा रहा है ऐसे सवाल, कौन बना रहा है, को बड़ा तकलीफ देने का कोशिश कर रहा है। देखिए दोस्त, मैं आपको दिखाता हूं, गजब। देखो भाई, अब आप देखो ये कितना है, तीन और दो पाँच का स्क्वायर पचम पच्चीस का मतलब सात प्लस पाँच और दो सत्तो सत्तो उनचास का मतलब चार, सात और दो नौ का स्क्वायर इक्यासी नौ जीरो कर दो माइनस तीन और दो पाँच, पाँच और दो सात, सात पंचे पैंतीस आठ कर दो माइनस पाँच और दो सात, सात और दो नौ जीरो कर दो इसको सीधे माइनस सात और दो नौ जीरो कर दो, क्योंकि आपको मैंने बताया अभी कि जब नौ से गुणा हो जाए तो Digital Sum जीरो, बात खत्म। अब सात और चार ग्यारह में से आठ गया, बारह उत्तर आ जाए, बारह ही उत्तर आ रहा है। दुनिया भर की कैलकुलेशन इन्होंने लगा पड़ी है, बट हमें कोई मतलब नहीं है। क्लियर है दोस्तों बात? किसी बच्चे को कोई डाउट है तो बताओ। कर ना सके हम प्यार का सौदा। अब जैसे इस बच्चे ने क्या कहा है, ये जो बच्चा है इसने एक सवाल हमसे और पूछा है और इसमें डिविजिबिलिटी वाला लग रहा है। देखिए डिविजिबिलिटी में फंडा क्या है, नुकसान क्या है, वो मैं आपको बताता हूँ कि कैसे हम डिविजिबिलिटी वालों को हैंडल करते हैं। जैसे कि अब मुझे x का बताना है, x बराबर लिखा हुआ है, मान लेते हैं एक सौ तिरपन बटे आठ लिखा हुआ है, ऐसे संख्या लिखी हुई है। अब हमसे Digital Sum पूछ रहा है, तो हम ऐसे सवालों में Digital Sum का मतलब होता है कि हमें नीचे एक बनाना है, नीचे हमें क्या बनाना है, Digital Sum. तो आप कहेंगे जी नीचे एक बनाना है, तो वो कई तरीके से बन सकता है। जैसे कई लोग तो आपको कह देंगे कि आठ से गुणा करो, उसमें याद रखना पड़ेगा। जैसे मुझे पता है कि साढ़े बारह से गुणा कर दो तो Digital Sum एक बन जाता है, बन जाएगा नहीं। अब आप देखेंगे नीचे सौ हो गया, ऊपर कितना हो गया सात गुणा पांच और तीन आठ और एक नौ, या इसको ऐसा कर लेते हैं एक सौ बावन कर लेते हैं ताकि तकलीफ ना रहे। तो पाँच और दो सात, पाँच और दो सात और एक आठ सत्ते छप्पन का मतलब ग्यारह दो आ गया।
तो x का Digital Sum कितना आ गया, दो आ गया। अच्छा, कई बच्चे ऐसे हैं जो थोड़ा दिमाग रखते हैं, जैसे उनको पता है कि यार एक सौ बावन बटे आठ है, तो वो आठ से गुणा कर लेते हैं दोनों तरफ, क्योंकि उनको पता है अट्ठू अट्ठू चौंसठ और चौंसठ का Digital Sum एक आ गया। नीचे एक बनाना पड़ता है। अब मैं देखूंगा पांच और दो सात और एक आठ, आठ गुणा आठ छह और चार दस, अट्ठू अट्ठू चौंसठ। हमने यहाँ भी गड़बड़ की क्या कुछ, पाँच और दो सात और एक आठ आएगा यहाँ पे, ये हमने गड़बड़ कर दी, यहाँ पे भी आठ आएगा। तो अट्ठू अट्ठू चौंसठ यानी कि अट्ठू अट्ठू चौंसठ का मतलब एक आ जाएगा, यहाँ पे भी एक आ रहा है x का Digital Sum. आप मेरी बात समझो, भाग वाले में कुछ नहीं करना होता, एक बनाना होता है भाग में और कुछ नहीं, कोई नई चीज नहीं है एक में। जैसे मान लेते हैं कि नीचे छह है, अब मुझे एक बनाना है, मुझे एक बनाना है तो कैसे बना सकता हूं एक, जरा बताओ छह के साथ। भाई आठ और दो एक होता है, होता है नहीं होता। सात और दो नौ होता है, चलो वो तो एक नहीं होगा। और क्या छह और चार, क्या मैं चौंसठ बना सकता हूं नीचे? तो आप कहेंगे जी नहीं चौंसठ नहीं बना पाओगे आप। और क्या होता है, अब छियालीस नहीं बना पाऊंगा नीचे। और क्या बना सकता हूं, पचपन नहीं बना पाऊंगा नीचे, अट्ठाईस नहीं बना पाऊंगा, बयासी नहीं बना पाऊंगा। जैसे चार होता नीचे, मान लेते हैं चार होता तो मुझे पता है अट्ठाईस बना दूंगा, सात से गुणा कर दूंगा ऊपर नीचे, तो ये दस बन गया। या तो भाग में आप ऐसे कर लो, अगर आप ऐसे नहीं कर पाते हो, अगर आप ऐसे नहीं कर पाते हो तो सबसे अच्छा तरीका होता है, जैसे आपको x बराबर दिया हुआ है कोई बड़ी सी संख्या एक पाँच छः सात नौ और बटे आठ, तो इस आठ को इधर ले जाओ आठ एक्स, ठीक है। अब इसका Digital Sum निकाल लो, मान लेते हैं इसका Digital Sum भी आठ आ गया, तो हमें पता है आठ से आठ भाग लग गया, एक आ जाएगा। या मान लेते हैं आठ नहीं आया, नौ आ रहा है, नौ, तो मैं समझ जाऊंगा कि नौ तो तभी आ सकता है जब जिसका Digital Sum नौ हो उससे गुणा किया गया हो, तो फिर मैं समझ जाऊंगा x का Digital Sum नौ होना चाहिए। तो अभी मैं एक दो सवाल और ले रहा हूं जिससे ये भाग वाली बात क्लियर कर जाऊंगा। या तो एक बना लो, और एक नहीं बनता ना तो उस भाग वाले को खींच के इधर ले जाओ, बात खत्म, that's it, और कुछ नहीं करना। आपको क्या करना होगा, भाग को उधर खींच के ले जाना होगा। और जब हम खींच के किसी को तमाचा मार सकते हैं तो इन सबको ले जाने में कौन सी बड़ी बात है रे, हैं, हीरो बन रहे हो। चलिए मैं अगला सवाल पूछता हूं आपसे बहुत प्यार से। अब जैसे भाग वाला ही पूछ लेता हूं अगला सवाल, बोलो कैसा रहेगा? भाग वाला ही जो पूछ लेते हैं अगला। <laughs> चलिए, डरना नहीं रे बाबा, डरना नहीं है, डरना नहीं, नहीं तो डरना तो समझ लो मरना तय है। जैसे इसने पूछा है x बराबर nine four three plus eight six four का square minus nine four three minus eight six four का स्क्वायर बटे वन एट एट सिक्स गुणा वन सेवन टू एट, ये आपको दिया हुआ। बहुत तगड़ी क्लास है। ऑप्शन दिखा दूं बेटा, ऑप्शन, ऑप्शन बिल्कुल एज it is आप देख भी पा रहे होगे, एक चार सात नौ वन सेवन एट।
वन सेवन कितना है, सॉरी सर एक सेकेंड, वन सेवन। अब जरा देख के बताना क्या इस सवाल का उत्तर होगा। बता दे तू रे, बता दे तू रे, रे रा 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 रा। साडी कोशिश हंसने दी तू फिर रुला गई है, असी पहले कल्ले सी तू एहसास करा गई है। एक गाना सुनाता हूँ बहुत अच्छा। वक्त का ये परिंदा रुका है कहाँ, मैं था पागल जो इसको बुलाता रहा, चार पैसे कमाने मैं आया शहर, गांव मेरा मुझे याद आता रहा। देखिए भाई बड़ा प्यारा सवाल है ये, हम इसको प्यारे तरीके से ही करेंगे। नौ हटा देते हैं पहले तो, नौ और कहीं है और कहीं सात और दो नौ, आठ और एक हटा देते हैं। ऊपर कितना बच गया सात, छः और चार दस, आठ और एक नौ बच गया। अब नौ को जोड़ूंगा कोई फायदा नहीं है, सात का स्क्वायर उनचास, तो उनचास का मतलब कितना आ गया, सात का मतलब उनचास, तो चार बच गया Digital Sum चार माइनस, अब आपको पता है सात और तीन ये माइनस का है, तो मैंने कहा इसका तो जीरो ही हमारे लिए कोई फर्क है नहीं भाई, छः और चार दस अठारह, ये कितना आ गया माइनस कितना आ गया, ये चार ही आ गया, चार ही आ गया भाई, तो चार माइनस चार आ गया, यानी कि हमारे लिए जो Digital Sum इसका आ गया वो जीरो आ गया। हाँ ये कैसे हो गया अरे बाबा, चार और तीन सात था, क्योंकि इसका Digital Sum अब हमारे लिए थोड़ी मुश्किल फंस गई ये बता पाना, क्योंकि ये संख्या नौ से पूरी कट गई। अब अगर ये नौ से पूरी कट गई तो ये जो इधर जाएगा गुणा में, मैं देख पा रहा हूं कि ये भी नौ से पूरी कट गई, ये भी नौ से पूरी कट गई, ऊपर वाली भी नौ से पूरी कट गई, क्योंकि रिमाइंडर जीरो आ गया। तो टेंशन नहीं लेनी, जब जीरो आ जाए तो क्या लिख दो नौ, नीचे भी क्या है नौ, नौ को नौ से भाग करूंगा एक, यानी कि जो उत्तर होगा उसका Digital Sum एक होगा। खच्च, यही उत्तर है इस सवाल का, क्योंकि Digital Sum क्या आ गया नीचे भी जीरो। अरे जीरो नहीं बचाना, जब जीरो आ जाए, मैंने क्या कहा रिमाइंडर है, रिमाइंडर जीरो भी बचा सकता हूं, मैक्सिमम नौ बचा सकता हूं। जब भी ऐसा केस बने जीरो परेशान करे तंग करे तो क्या बचा देंगे नौ, ऊपर नौ नीचे नौ, नौ एकम नौ उत्तर नौ, डिस्को डिस्को। बोलो भाई क्लियर है कि नहीं बात? अरे बोलो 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 बोलो, देखो देखो देखो, दो पे एक, दो पे एक, दो पे एक दोस्तों। चलिए मैं आगे लिख रहा हूं और सवाल आपको, मैं और सवाल भी आपसे पूछूंगा जब आ ही गया हूं तो, अब रुकूंगा नहीं मैं। देखिए नौ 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 सात गुणा एक ट्रिपल जीरो तीन बराबर क्या होगा? ऑप्शन है नौ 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 एक एक नौ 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 एक, छः बार नौ है, सात बार है, सात बार है शायद, और नौ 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 एक एक नौ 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 एक एक। ये सवाल है, ये 2017 में आया सवाल है। तो हमने देखा भैया कि पहले तो ये नौ हटा दिया, सात, उसके बाद ये चार, सात चौक अट्ठाईस का मतलब दस, दस का मतलब Digital Sum एक, एक ही ऑप्शन। ये भी उत्तर है इस सवाल का सीधे सीधे। मैं और सवाल कुछ आपके सामने लेके आ रहा हूँ, इसीलिए मैं प्रीवियस ईयर किताब लेके आया था। एक और सवाल मिल गया मुझे प्यारा, बड़ा सुंदर, देखो जरा ये सवाल देखो, छप्पन छप्पन दिखा दे सोनिए, दिल की लगा दे सोनिए, लल्ला ला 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 का स्क्वायर क्या होगा उत्तर? दो कॉमा एक दो तीन एक दो तीन, चार पे एक दो तीन एक दो तीन, छः पे एक दो तीन एक दो तीन, एट पे एक दो तीन एक दो तीन। ठीक है, आपको बताना है कि क्या उत्तर होगा इस सवाल का, क्या उत्तर होगा? What will be the answer of this question? Sir एक बार क्वेश्चन गा दो। देखो भाई, आपको पता है कि इसका Digital Sum तो खत्म है जीरो, इसका दो की घात दो चार, चार उत्तर है, चार एक ही ऑप्शन में आ रहा है, यही उत्तर है। मुझे तो डाउट है कि इतनी जल्दी आ कैसे गया। यही उत्तर है जी, बी, बी ही उत्तर है इस सवाल का। कोई मैंने नहीं बनाया ये सवाल, मैं क्यों बनाऊंगा ऐसे सवाल, मुझे कौन सी गज पड़ी है ऐसे सवाल बनाने की, मुझे बनाने होते मैं लिख के लाता। ये कुछ एक सवाल थे जो मैं लाया, मैंने सिर्फ वही सवाल कराए जो हाल फिलहाल के पेपर में आते हैं। बट Digital Sum के आस्पेक्ट बेटा इतने छोटे नहीं है, ये बात ध्यान रखना। आप अगर ये सोच रहे हो कि Digital Sum के आस्पेक्ट इतने छोटे हैं तो नहीं है। Digital Sum का सबसे बड़ा आस्पेक्ट पता है क्या है? Find perfect square number, to find perfect square number. ये Digital Sum का सबसे बड़ा इंप्लीमेंटेशन या सबसे बड़ा एस्पेक्ट है Digital Sum का, मैं आपको बता दूं आज, जहां पे हम ये पता करते हैं कि कौन सी संख्या परफेक्ट स्क्वायर नंबर है और कौन सी नहीं, किसी संख्या में क्या जोड़ें क्या ना जोड़ें कि वो परफेक्ट स्क्वायर हो जाए, ये सबसे बड़ा एस्पेक्ट है। तो मैंने आज की क्लास में ये कहा कि बेटा अब अगर SSC में अच्छे नंबर लाने हैं, कल को सीईटी आ जाएगा उसमें अच्छे नंबर लाने हैं, तो आपको जाननी पड़ेगी कैलकुलेशन को आसान करने की विधियां, कि आप सवाल देखें और तुरंत कैलकुलेशन कर दें। उसके लिए जरूरी है कुछ चीज़ें। वो कुछ चीज़ें क्या थी जो आपकी कैलकुलेशन को आसान बनाएंगी, वो थी Digital Sum, remainder theorem, divisibility rule, cross product method, shifting method, जो आपके कैलकुलेशन और चीज़ों को और आसान बनाएंगे। Divisibility rule, unit digit, tenth place digit, ये सब आपको आने चाहिए। 5 से भाग करते हैं तो लास्ट डिजिट को भाग करते हैं, 9 से करते हैं सम ऑफ डिजिट को, 3 से करते हैं तो सम ऑफ डिजिट को। यही सब चीज़ें नंबर सिस्टम, एलसीएम, एचसीएफ आगे के अर्थमेटिक में काम आती हैं। यहाँ तक कि आपने आज की क्लास में देखा कि कुछ चीज़ें तो एल्जेब्रा के सवालों में भी हम Digital Sum को अप्लाई कर पा रहे हैं। तो ये एक दिन का कॉन्सेप्ट नहीं है, बट आज की क्लास में भी मैं ये उम्मीद करता हूं कि मैंने आपको काफ़ी हद तक कुछ पढ़ा दिया होगा। अगर अभी भी आप इन सब चीज़ों को नहीं सीख रहे, कॉपी पेन लेके नहीं बैठ रहे, इधर उधर की बातें कर रहे हैं, हाय सुनीता, हाय कुसुम मधु, ये सब कर रहे हैं, आशा, रीता, मनोजिया, ये सब कर रहे हैं, तो भैया मैं आपको बता दूं जीवन ऐसे ही चलेगा, यहीं कहीं रुक जाएगा। जितने संकट आपके पिताजी ने झेले आप उससे कहीं ज़्यादा झेलोगे। आप देखते हो ना पिताजी को धक्के खाते हुए कैसे वो लोगों से 200, 500, 500, 1000, 2000 की गुहार लगाते हैं, उधार लेके आपकी फीस भरते हैं, खर्चा चलाते हैं। आपने कभी सोचा कितनी मुश्किल होती होगी? क्योंकि इंसान अपने बच्चों से बहुत प्यार करता है, वो अपनी खुशियां मार के अपनी, मैं देखता हूं आज खुद हमें जब बातें याद आती हैं कि हमारे पिताजी अपनी इच्छाओं को मार के, अपने जो है सपनों को मार के उन्होंने जीवन में हमें सब कुछ करा। हमें हर माँ बाप चाहता है कि मेरा बच्चा अच्छे से अच्छे स्कूल में पढ़े, शहर के, मेरे बच्चे के पास अच्छी से अच्छी साइकिल हो, मेरे बच्चे के पास अच्छी से अच्छी घड़ी हो, हर ये माँ बाप चाहता है। जब पहली घड़ी हमारे घर में टाइटन की 1100 रुपये की आई थी तो वो मुझे मिली थी। समझ रहे हैं आप बात को? तो हर माँ बाप ये चाहता है। आपका फर्ज नहीं है कि अब आप उनके सपनों को साकार करें। आज जितने भी माँ बाप, जितने भी लोगों को बीमारियां पकड़ रही हैं, हार्ट अटैक, ये वो सब दुनियादारी, वो सब की वजह यही है कि उनके बच्चे सही समय पर कामयाब नहीं हुए। एक वक्त होता है जब आप 24, जब आप की उम्र 25-26 साल होती है, जब आपके पिताजी की उम्र 55-56 साल होती है, अगर आप चाहते हो कि वो लंबा जिए, उनको बीमारियों से बचा लो, तो अब घर संभालने की जिम्मेदारी आप ले लो। कब तक उनसे आप, अ, जो है रोटी कपड़ा और सब्जी का इंतजाम कराते रहोगे, कब तक? ये सबसे बड़ी टेंशन होती है माँ बाप की या बाप की, जो कभी कह नहीं पाता किसी से कि अभी तक उसका बेटा कामयाब नहीं हुआ। सबसे बड़ी टेंशन है। मेरी तरह बनने की कोशिश करो। मैंने अपने पिताजी को जिस दिन भी मुझे ये फील हुआ था कि अब मैं सब कुछ कर सकता हूँ, मैंने पिताजी को कह दिया था, पिताजी अब घर बैठो आप, अब आपकी उम्र नहीं है काम करने की, अब आपने सारी ज़िंदगी हमारे लिए काम किया, सारी ज़िंदगी आपने हमारे लिए रखी, कैसे आपने पचास पचास सौ सौ रुपये मांग के जोड़ के और हमें यहाँ तक पहुँचाया पड़ा है। अब आपकी जिम्मेदारी सिर्फ बस इतनी है कि आप घर पे बैठ के रेस्ट करो, हमें गाइड करो, और इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना आपको। हम सबका ये फ़र्ज है।
तभी हम अपने माँ बाप को लंबे समय तक जीवित देख सकते हैं और उन्हें खुशहाल देख सकते हैं। अब फ़र्ज हमारा है कि अपने घर के जीवन स्तर को सुधारें, जो माँ बाप के सपने थे पहले उन्हें पूरा करें। ये जीवन है। जब आप करके तो देखिए दूसरों के लिए, जब आप अपने से ज़्यादा, जैसे हम कहते हैं ना कि हमारे माँ बापों ने जब हमारी इच्छाएं पूरी की तो उनको खुशी मिलती थी हमारे साथ ऐसा करके, स्नेह था। आप देखते हैं गाय को जिसको दिमाग नहीं है, कम दिमाग है, आप बुरा मत मानिएगा इस बात का, या एक भैंस को ले लीजिएगा, तो जब उसका बच्चा जन्म लेता है तो वो कैसे अपने बच्चे को चाटती है, स्नेह निकलता है बिना दिमाग का इस्तेमाल किए हुए। वो जानवर हैं, उनके अंदर भी सोचो स्नेह है, तो हमारे माँ बाप के अंदर कितना रहा होगा, तो वो स्नेह में ऐसा करते हैं। तो आपका भी फर्ज है कि आप भी उस स्नेह का अब कर्ज उतारें, वो वक्त अब आ गया है। तो मेरी गुजारिश है आप सबसे कि मन लगा के पढ़ें, जो चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं, जो बातें आपको बताई जा रही हैं, वो सब कब तक, कब तक ऐसा रहेगा कि आप कुछ नहीं करेंगे, बताइए मुझे आप प्लीज़। मेरी रिक्वेस्ट है आप सबसे, हाथ जोड़ के विनती है, आज मैं आपको डांट नहीं रहा, सिर्फ इमोशनली रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, इमोशन मोड में, कि अब वक्त है कि पिताजियों की जिम्मेदारी आपके कंधों पे आ जानी चाहिए। घर की कलेश, सारी चीज़ों की पता है टेंशन, पता है फाइनेंशियल होती है, आदमी फाइनेंशियल कंडीशन में ही घर में कलेश होगी, परेशानियां होंगी, टेंशन होंगी। ऐसा नहीं है एक बात परसेंट और भी वजह होती है, बट वो कभी कभी महीने में एक बार ऐसा हो गया, दो बार, बट जब हाथ तंग होता है, हाथ टाइट होता है, तो घर में हर रोज ही लड़ाई रहती है। माँ जो चूल्हे पे रोटियां पका पका के, बर्तन माज माज के अपने हाथ जलाती रही, काटती रही, क्या आप फर्ज नहीं है कि उसको भी कुछ हम जीवन का सुख दे सकें जो पिताजी नहीं दे पाए? कम से कम पति के राज में नहीं सही, पुत्र के राज में तो सुख भोगे माँ। तो ये सब कब करेंगे आप, कब सोचेंगे? तो इन सबको सोचने का वक्त अब आ गया है कि अब पढ़िए, मन लगा के मेहनत करिए। ये जीवन बहुत मुश्किल से मिला है, जीवन ईश्वर का अमूल्य तोहफा है, इसका इस्तेमाल करिए और मन लगा के पढ़िए। इसी के साथ मैं विदा लूँगा और ये कहूँगा कि कल फिर मिलेंगे इसी उत्साह उमंग के साथ। ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा। और बहुत सारे एस्पेक्ट बताऊंगा सिंप्लीफिकेशन के, तगड़े तगड़े कॉन्सेप्ट कि कैसे हम इन चीज़ों को आसान बना सकते हैं। तो आज के Digital Sum के कॉन्सेप्ट को रिवाइज कर लीजिएगा, बाकी लोगों तक भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि मैक्सिमम लोग इसे देख पाएँ, समझ पाएँ कि क्या है Digital Sum। अभी तक वो इसको एक बीमारी की तरह देखते थे, अब इसकी वैक्सीन आ गई है, तो इस वैक्सीन को लोगों तक पहुंचाइए, ठीक है, कोरोना की नहीं, Digital Sum की, ठीक है। चलिए धन्यवाद, thank you very much.